Bigg Boss OTT winner Elvish Yadav को अरेस्ट किया गया है। चार्जेस ये हैं कि snakevenom या सांप का जहर वो अरेंज करवाता था पार्टीज में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सांप का जहर क्यों इस्तेमाल किया जाता है, इसकी केमिस्ट्री क्या है, इसके डेंजर्स क्या हैं। आप देखिए, कोई भी जानवर अपने अंदर जहर दो पर्पज़ के लिए यूज़ करता है। पहला, अपने अटैकर को इमोबिलाइज करने के लिए या मूर्छित करने के लिए, और दूसरा, अपने खाने को डाइजेस्ट करने के लिए। हम सब जानते हैं कि सांप का जहर कितना डेंजरस होता है, फिर भी ये लोग इसको क्यों यूज़ करते हैं। 2022 में एक पेपर पब्लिश हुआ था जिसमें ये बताया गया था कि सांप का जहर एज अ ड्रग India में बहुत यूज़ होता है, पर क्योंकि ये लिटरेचर में रिपोर्ट कम हुआ है इसीलिए इसके बारे में हमें ज़्यादा पता नहीं है। जितने भी drugs होते हैं उनको हम pscycoactive सब्सटेंस बोलते हैं क्योंकि ये हमारे ब्रेन को अफेक्ट करता है और ये हमारे माइंड को हाई देता है। इसके जनरली दो टाइप के इफ़ेक्ट होते हैं। पहला माइल्ड इफ़ेक्ट होता है जैसे यूफोरिया जैसी फीलिंग देना, या फिर ज़्यादा इफ़ेक्ट जैसे हेलुसिनेशन। मोस्ट कॉमनली जो यूज drugs होते हैं हमें पता है जैसे cocaine, cannabis, LSD, marijuana, but last century में लोगों ने इसके कई और ऑप्शंस ढूंढ रखे हैं। इसी में कुछ लोगों ने एनिमल सिक्रीशंस और एनिमल पार्ट्स के साथ एक्सपेरिमेंट करके उनमें pscycoactive सब्सटेंस का अल्टरनेटिव ढूंढा है, क्योंकि पुराने drugs के वो आदी हो चुके हैं और उनको वो हाई नहीं मिलता, इसीलिए वो नए नए ऑप्शंस ट्राई करते हैं। ऐसे लोगों को साइकोनॉट्स बोलते हैं और जो एनिमल इसमें यूज़ होता है उसे pscycoactive fauna बोलते हैं। इसी में snakes, टोड, लिजर्ड्स ये एनिमल्स आते हैं। साइंटिफिकली snakevenom जो होता है वो अल्कोहल जैसा टिपिकल इफेक्ट तो नहीं दिखाता, पर क्योंकि ये डायरेक्ट हमारे सीएनएस पे इफेक्ट करता है, मतलब हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे इफेक्ट करता है, हमारे ब्रेन को अफेक्ट करता है, तो इंटॉक्सिकेशन या मदहोशी वाला इफेक्ट ये भी दिखाता है। ये टॉक्सिन्स जो होते हैं न्यूरोट्रांसमिशन को रोकता है, मतलब ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाता। हमारी बॉडी में पैरालिसिस जैसा इफेक्ट, मसल वीकनेस, एनाल्जेसिया मतलब हमें दर्द का एहसास नहीं होता और हमारे मेंटल स्टेट को एल्टर करता है, वो अपना इफेक्ट 6-7 दिन तक दिखाता है। इस तरह की टॉक्सिन को इंजेक्शंस लेकर के अपने बॉडी में इंजेक्ट करते हैं और एक स्टडी के अकॉर्डिंग जब ये जहर एडिक्ट्स के ब्लड में जाता है तो केमिकल्स जैसे कि सेरोटोनिन, ब्रैडिकाइनिन रिलीज करता है। हम जानते हैं ये सारे हार्मोन्स हैप्पी हार्मोन्स होते हैं और ये केमिकल्स का कामिंग और स्लीपी इफेक्ट होता है हमारे ब्रेन पे। 2018 में एक snakevenom case आया है जिसमें एक टीनेजर इसका एडिक्ट हुआ था। जो भी लोग इस तरह के रिक्रिएशनल ड्रग का यूज़ करते हैं, ऐसे एडिक्ट को सिग्निफिकेंट health रिस्क होता है।
और ऐसे इंडिविजुअल में यूफोरिया, ब्लड विजन मतलब ज़्यादा दिखाई ना देना और साथ साथ हमारे ये बायोडाइवर्सिटी को भी अफेक्ट करता है। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग अराउंड हंड्रेड थाउजेंड पीपल पूरी दुनिया में snake बाइट से अफेक्टेड होते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे and please like share and subscribe करें और कोई भी Queries हो तो प्लीज़ मुझसे ज़रूर पूछें।